राजेश खर्ना और शर्मीला टैग और स्टारर फिल्म अमर फ्रेम को रिलीज वे उन्चार साल हो गए हैं फिल्म की उन्चारिसवी एनिवर्सरी पर हम आपको बताएंगे फिल्म से जुड़े कुछ दिलचस्प किसे कुछ तो लोग कहेंगे कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना नमस्कार आप देख रहे हैं NBC हिंदी मैं हूँ आपके साथ शामली कात्याएं पुश्पा के आनंद बाबू तो आपको याधी होंगे जी हाँ मैं बात कर रही हूँ 1972 के दश्रक में आई फिल्म अमर प्रेम की इस फिल्म में भी राजेश खन्ना और शल्मीरा टैगोर ने मुखे किरदार निभाया था फिल्म अमर प्रेम को रिलीज वे 49 साल पूरे हो चुके हैं इस फिल्म को डारेक्ट और प्रड्यूस शक्ती सामत ने किया था ये फिल्म बंगाले फिल्म निशी पद्मा की रिमेक है जिसका निर्देशन अरविंद मुखर जी ने किया था शक्ती सामनत के निर्देशन में बनी इस फिल्म की कहानी लिखी थी विभूती भूशन बनर जी ने और इसका स्क्रीन प्ले तयार किया था और विंद मुखर जी ने फिल्म के डालॉग रमेश पंत ने लिखे थे जो आज भी काफी मिशूर है वैसे ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे कि फिल्म का सबसे सूपर हिट डालॉग पुश्पा आई हेट टियर्स के पीछे की कहानी क्या है तो शेलिए हम आपको बता देते हैं फिल्म अमर प्रेम का स्क्रीन प्ले लिखने वाले अरविंद मुखर जी बंगाली थे जिस वजहा से उनकी हिंदी कुछ खास अच्छी नहीं थी जिसके चलते उन्होंने फिल्म का स्क्रीन प्ले इंगलिश में लिखा था जिसके बाद इस फिल्म के डालोग लिखे गए और हिंदी में ट्रांसलेट किये गए जिससे फिल्म के डालोग राइटर रमिश पंते ने लिखे लेकिन सिवाई एक डालोग के जो था I Hate Tears पुषपा उन्होंने इस डालोग को इंगलिश में ही रहने दिया जिसके बाद ये डालोग भी फिल्म के साथ मशूर हो गया या यू कहिए कि इस फिल्म का सिगनेचर डालोग माने जाने लगा क्योंकि ये फिल्म 1970 में रिलीज हुई बंगाली फिल्म निशी पदमा पर अधारे थी इसलिए ऐसा माना जाता है आनंद बाबू के किरदार को करने से पहले राजेश खन्ना ने फिल्म को करीब 24 बार देखा था लेकिन इसके बावजूद फिल्म सूपर हिट रही और फिल्म के साथ साथ फिल्म के गाने भी सूपर हिट हुए पिल्हाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे एंबिसी हिंदी खबरों को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें